हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं गाइस, उसमें मैं कैंडल वैक्स रीडिंग करने जा रही हूँ। जैसे कि आप बहुत पसंद करते हैं इस रीडिंग को, इसीलिए मैं बार-बार आपके लिए रीडिंग करने जा रही हूँ। और इसका टॉपिक मैंने आज ये लिया है कि Unke dil me aapki kya jagah hai, ठीक है, देख लेते हैं, ठीक है। इसके अलावा मुझे जो भी पता लगेगा, यानी कि उनकी एनर्जी क्या है, उनके डीपेस्ट थॉट क्या है, फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, ये सब मैं जानने की कोशिश करूँगी। और अगेन मैं यही कहना चाहूँगी, देखिए मैं इस रीडिंग में आपका नियरेस्ट फ्यूचर भी देखना चाहूँगी, ठीक है, उनके नेक्स्ट एक्शन और फ्यूचर में आपका रिलेशनशिप कहाँ जा सकता है ये भी मैं चेक करूँगी, ठीक है। तो पूरी रीडिंग ज़रूर देखिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ subscribe ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। ऐसी वीडियोज़ जिसमें आपका नियरेस्ट फ्यूचर है, ये काफ़ी कुछ बनाती हूँ मैं, बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी बनाती हूँ जिसमें नियरेस्ट फ्यूचर होता है, ठीक है। तो आज भी मैं आपका नियरेस्ट फ्यूचर देखने की कोशिश करूँगी। टाइम जो है आपको नियरेस्ट फ्यूचर का अपने आप लेना है, ठीक है। मतलब यह है कि आप अपने दिल में सोचिए कि आप नियरेस्ट फ्यूचर ज़्यादा लंबा मत सोचिएगा, दो महीने, एक महीने, तीन महीने, छः महीने, इस तरह से सोचिएगा। छः महीने से ज़्यादा मत सोचिएगा क्योंकि कार्ड्स की एनर्जी जो है कैच नहीं होती है, बदलती रहती है। तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि छः महीने तक का आपका, आपके अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कि क्या रिलेशनशिप में क्या नियरेस्ट फ्यूचर हो सकता है, ठीक है। तो वो भी हम चेक करेंगे। ऑल राइट, रीडिंग में जाने से पहले थोड़ी सी जानकारी अगर स्किप करना चाहते हैं बिल्कुल कीजिएगा। पर्सनल रीडिंग को जैसे कि मुझे बोलना ही पड़ता है, ठीक है। बहुत सारे मैसेजेस आते हैं जिनका रिप्लाई मैं नहीं कर पाती, लेकिन एक वीडियो अगर आप मेरी देखते हैं यूट्यूब चैनल पे तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो पर्सनल रीडिंग के लिए सबसे पहले आपको मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना है, ठीक है। अगर आपको कोई और नंबर दे रहा है तो प्लीज़ उस पर फोकस मत रखिए, सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर है उसी को कॉन्टैक्ट कीजिए, ठीक है। कॉन्टैक्ट से मतलब मेरा ये है कि वो मेरा whatsapp नंबर है, वहाँ पे मुझे मैसेज कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा, कॉल कोई आपको उठाएगा भी नहीं, ठीक है। और मेरा काम डिस्टर्ब होता है, इसलिए प्लीज़ आप रिप्लाई आपको थोड़ी देर बाद मिलेगा, लेकिन मिलेगा ज़रूर, ठीक है। तो आप मैसेज कीजिएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस है, सोचने की ज़रूरत नहीं है। फुल रीडिंग आपको दूँगी और नियरेस्ट फ्यूचर भी उसमें होगा, ठीक है। थोड़ा सा मतलब जैसे कहते हैं ना वेट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैं नंबर वाइज लेती हूँ, आप बहुत सारे कमेंट करते हैं मैम हमारी रीडिंग कब मिलेगी, जबकि ऑलरेडी मैं बता चुकी होती हूँ कि तीन या चार दिन लगते हैं, तो लगेंगे वो तो लगेंगे और उससे ज़्यादा भी लग सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको, लेकिन आपको रीडिंग आपके टाइम पे मिलेगी, ठीक है, जो टाइम पीरियड मैं बताऊंगी, ठीक है। इसके साथ ही मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि एक वीडियो रीडिंग बना के मैं आप लोगों को देती हूँ, ठीक है, कोई ऑडियो वगैरह नहीं देती मैं, ठीक है। तो इस तरह की मेरी वीडियोस होती है, मैं बार बार ठीक है ठीक है बोलती हूँ, इसके लिए भी मेरी ये हैबिट है, मैं इसका क्या करूँ मुझे समझ नहीं आता। <laughs> और एक ज़रूरी बात यह है कि मेरे घर के पास कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो थोड़ी सी आवाज़ें आपको आएगी, ठीक है। तो उससे प्लीज़ मेरी ज, मेरी जिस, जिस तरह से मैं कुछ नहीं कर सकती, आप भी प्लीज़ बेयर कीजिएगा, ठीक है। मैं थोड़ी लाउड बोल लूँगी उस टाइम, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको ये एडजस्ट करना पड़ेगा मेरे साथ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग में। मैं ठीक है ठीक है बार बार बोलती हूँ, मैं कोशिश करूँगी कम बोलूँ, ठीक है। ओ <laughs> नो, चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज आज की रीडिंग कैंडल वैक्स रीडिंग है आप लोगों के लिए, ठीक है।
और मैंने टॉपिक लिया है कि Unke dil me apki kya jagah hai, ठीक है। ठीक है, बार बार ठीक है, मुझे बदलना पड़ेगा। एनीवेज गाइज, आपको रीडिंग से मतलब होना चाहिए, मेरे ठीक है से मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। <laughs> ये मेरी हैबिट हो गई है। चलिए हमेशा की तरह अपने इष्ट देव को, गुरुदेव को, जो जिनको भी आप याद करना चाहें फर्स्ट, ठीक है, और उसके बाद अपने पार्टनर को याद कीजिए, ठीक है। जिस तरह भी थोड़ा सा अगर आपका मन शांत नहीं है तो पानी पी लीजिए। ऑल राइट, ढोल की आवाज़ आ रही होगी आपको डेफिनेटली। आज तीज का त्यौहार है, मैं राजस्थान से हूँ, यहाँ पे बहुत अच्छे से मनाते हैं, ठीक है। तो आपको हैप्पी तीज, ठीक है। <laughs> चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> मेडिटेट कीजिए टू सेकेंड्स के लिए। देखिए आज के इन दिनों हमारे यहाँ बहुत अच्छा मौसम है और ऐसा मौसम बहुत कम रहता है क्योंकि राजस्थान एक ड्राई प्लेस में आता है। ड्राई मतलब अधिकतर यहाँ पे तेज़ धूप और गर्मी होती है, इस तरह का माहौल रहता है, लेकिन इन दिनों बहुत अच्छा मौसम है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मुझे कोई मशरूम जैसी आकृति दिखाई दी, ठीक है। मशरूम जो होता है एक, एक तरह से वेजिटेबल है, ठीक है। आपने मशरूम खाते हैं नहीं खाते आई डोंट नो, बट मुझे मशरूम जैसी आकृति दी, जैसे कि आ, कहते हैं ना कि चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले स्टार साइन से, ठीक है। मशरूम आपसे कैसे ना जैसे रिलेटेड हो सकता है, इस बात को मैं इस तरह से बोलूँगी, ठीक है। यहाँ पे अगेन बटरफ्लाई मुझे यहाँ पे दिखाई दी, ठीक है। देखिए ऑल राइट गाइस, यहाँ पे देखिए मुझे सबसे पहले टॉरस यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा कोई, ठीक है। इसके अलावा टॉरस यानी वृषभ राशि, ठीक है। आ, इसके अलावा कैंसर कोई दिखाई दे रहा है। इसके अलावा मुझे सेजिटेरियस और लियो भी कोई हो सकता है, ठीक है। ऑल राइट, ये वाले साइन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन साइन कुछ भी हो सकता है, स्टार साइन कुछ भी हो सकता है। ऑल राइट, तो चलिए देखिए आगे देखते हैं। सबसे पहले मैं इनकी एनर्जी कैच करूँगी। यहाँ पे देखिए एनर्जी में मुझे लग रहा है कि सबसे पहले ये कुछ क्लियरिटी देते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। मुझे लगता है कि आप दोनों बहुत बहुत मतलब जैसे कहते हैं कि आपका रिलेशनशिप काफ़ी काफ़ी दिनों से है, मतलब सालों से है, और ये जो रिलेशनशिप है कुछ लोगों का एक साल भर भी हो गया है, लेकिन काफ़ी लोगों का मुझे ज़्यादा साल लग रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो भी है यहाँ पे कुछ लोगों का पाँच साल हो गया, कुछ लोगों का आठ साल हो गया, ठीक है। आप में कम्युनिकेशन होता है, आप में सब कुछ होता है, लेकिन आ, मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी ऐसी लग रही है कि कुछ क्लियरिटी देने वाले हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे देखिए मेल फीमेल कोई भी हो सकता है आपके पार्टनर, लेकिन मुझे अभी की एनर्जी ये लग रही है कि आपके साथ कोई रिकन्सलेशन चाहते हैं, रीबर्थ चाहते हैं, या फिर ऐसे कहते हैं ना कि रीयूनियन कब होगा, तो वो चीज़ें ये मतलब आपसे चाहते हैं।
मुझे यहाँ पे ये भी लग रहा है कि इनका जो दिल है वो आपके लिए है, संभाल के इन्होंने रखा है। मैंने आज का टॉपिक क्या लिया था उस पर गौर कीजिएगा। मैंने आज का टॉपिक लिया था कि उनके दिल में आपकी क्या जगह है, मतलब वो क्या क्या चीज़, क्या किस तरह से आपको, मतलब क्या नज़रों से देखते हैं, क्या फ्लर्ट है, क्या है उनके दिल में आपके लिए, क्या क्या प्रायोरिटीज़ है, क्या क्या है उन आपके दिल, आपके लिए उनके दिल में क्या है, ठीक है। तो मुझे ये भी दिख रहा है कि इन्होंने डेफिनेटली अपना दिल संभाल के रखा है आपके लिए। और दूसरी बात, एनर्जी ये देख पा रही हूँ कि मैं ये डेफिनेटली कुछ काम कर चुके हैं जिसके कारण ये मतलब जैसे आपसे कोई विश फुलफिलमेंट करना चाहते हैं, ठीक है, कोई विश है जो पूरी करना चाहते हैं। देखिए, और मुझे ये भी लग रहा है कि इनके माइंड में आपके लिए बिल्कुल क्लियरिटी है कि आप दोनों का साथ जो है बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। जैसे कोई आपके रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट कर रहा है, मैं यहाँ पे हमेशा बोलती हूँ कि आपके एंसेस्टर्स, एंजल्स जिनको भी आप मानते हैं, वो कहीं ना कहीं आपके मतलब जैसे कहते हैं ना पास्ट लाइफ को जानते हैं और वो कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट करते हैं। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। सबके लिए रेजोनेट नहीं होगा, लेकिन बहुत से लोगों के लिए मुझे यही सिचुएशन लग रही है कि कहीं ना कहीं आपने पास्ट जो है आपका बहुत अच्छा नहीं रहा और उसको हील करने के लिए अब आपको प्रोटेक्शन दे रहे हैं आपके एंसेस्टर्स, एंजल्स जिनको भी आप मानते हैं, ठीक है। मुझे लगता है कि ये जो इंसान है कहीं ना कहीं किसी से अटैच है, ठीक है। ये अपने आप को जैसे कहते हैं ना कि बंधन बाँध के रखता है कोई इंसान, ठीक है, क्योंकि ये दिखाते नहीं है, शो नहीं करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अटैचमेंट है इनका कोई, ठीक है। अटैचमेंट से मेरा मतलब यही है कि कोई ना कोई जैसे कि रेस्ट्रिक्ट करता है इनको, कोई ना कोई एक्शन लेने से मना करता है, कोई ना कोई इनको जैसे कोई वॉच कर रहा है। देखिए, मैं सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि कोई भी कोई जैसे कोई कहता है ना कि आ, कोई ऐसी एनर्जी देख पा रही हूँ जो कि मतलब आपके फेवरेबल नहीं है। मतलब कोई इंसान ऐसा है जो कि आपके रिलेशनशिप में या तो आपके बारे में जानता है या फिर नहीं जानता है तो आपके फेवर में नहीं है। ऐसा कोई इंसान मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, इनकी साइड से मैं देख पा रही हूँ जो इनको वॉच करता है। और यही बंधन मुझे यहाँ पे जैसे कहते हैं ना कि कोई डिसीट की एनर्जी, डिसीट की एनर्जी कार्ड्स में क्या होती है, आप जानते हैं कि कोई ऐसा इंसान जो कि पीठ पीछे कुछ और करता है और दिखाता कुछ और है, मतलब शो कुछ और करता है लेकिन आपका वेलविशर नहीं हो सकता, ठीक है। पीछे से कोई षड्यंत्र, कुछ रिमोर्स आपके बारे में फैलाता है। तो इस तरह से मुझे इनके आसपास कोई व्यक्ति ऐसा लगता है जिससे इनको डर भी लगता है, ठीक है। ये कोई भी इंसान हो सकता है लेकिन इनका वेलविशर नहीं है। तो मुझे यहाँ पे ये लग रहा है कि एनर्जी में मुझे ये देख पा रही हूँ कि कोई ना कोई बंधन ऐसा है जिसके कारण ये आपके लिए एक्शन नहीं ले पाते। ये केयर करना चाहते हैं, आपसे ज्वाइन होना चाहते हैं और ये कुछ दिल की बात आपसे बनाना चाहते हैं। देखिए, मैंने आज का टॉपिक लिया था आपकी जगह क्या है उनके दिल में, तो मुझे लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। एनर्जीज मुझे कैच ऐसी हो रही है कि इनकी इनकी जो दिल में आपके लिए जगह है तो बहुत बहुत रेस्पेक्ट मैं देख पा रही हूँ। और एक तरह से जैसे कहते हैं ना कि आ, एक खुशियों का दरवाज़ा, रेनबो आप जानते हैं रेनबो सेवन कलर्स का होता है और सेवन कलर्स में क्या होते हैं, खुशियों को एक जैसे इंडिकेशन होता है वो सेवन कलर्स वाला रेनबो, तो उसी तरह से मुझे रेनबो वाली आकृति आपके लिए दिखाई दे रही है, ठीक है।
बहुत ही केयरिंग कनेक्शन ये आपका मुझे लगता है कि यानी कि आप थोड़ा सा कम एफर्ट्स डालते हैं, लेकिन आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालते हैं और ये जैसे कहते हैं ना कि बहुत केयर करना चाहते हैं, आपके लिए करने की इनकी बहुत इच्छा है। जैसे कि करने से सेंस की मतलब आपके लिए बहुत कुछ जैसे इनके ड्रीम्स हैं, बहुत कुछ इन्होंने प्लानिंग भी करते हैं, लेकिन चीज़ ये जैसे कि मैंने बताया कि कोई इनके आसपास कोई इर्द गिर्द आपको वॉच कर रहा है, इनको ये लग रहा है, ठीक है? और उससे इनको डर लगता है कि कहीं देखिए रिलेशनशिप में चाहे आ, कुछ भी हो लेकिन आपका रिलेशनशिप प्रोटेक्टेड है ये तो मैं कह सकती हूँ। लेकिन कोई भी जैसे कोई आप पे ध्यान लगा के रख रहा है आपको वॉच कर रहा है तो उस उस एनर्जी से आपको खुद को बचना है ठीक है? देखिए मैं और बताती हूँ आपको कि इनके डीपेस्ट थॉट्स क्या क्या हैं इन दिनों ठीक है आपके लिए। देखिए आपका रिलेशनशिप एक तो मुझे काफ़ी गहराई से मतलब काफ़ी डीप है आपका रिलेशनशिप। अभी थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी मैं हर चीज़ के लिए नहीं बोलूँगी क्योंकि यहाँ पे देखिए कुछ लोग नहीं भी होते हैं तो फिर मुझे वो कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि मैम हमारी तो कोई थर्ड पार्टी नहीं है, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में आप अपनी सिचुएशन को सामने रखते हुए समझिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आपकी बातचीत बहुत सालों से हो रही है, बहुत अच्छा कनेक्शन है आपका, डीप है, ठीक है। ये पहले मुझे लगता है कि आपकी दोस्ती थी लेकिन उसके बाद धीरे धीरे कनेक्शन आगे बढ़ा। अब ये कैजुअल कनेक्शन नहीं है बल्कि ये सीरियस होते जा रहे हैं, ठीक है। आपके जो इंसान हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, लेकिन इनकी एनर्जी मुझे ऐसे लग रही है कि अभी आपके लिए सीरियस है, ठीक है। मतलब जैसे कहते हैं ना कि इनके थॉट्स और फीलिंग्स में मैं ये देख पा रही हूँ कि आप मतलब जैसे कहते हैं ना कि लास्ट और फाइनल, ठीक है, लास्ट एंड फाइनल बस जो पकड़ते हैं ना वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। मैं कई बार लोगों से कहते सुनते हैं कि एक लास्ट बस पकड़नी है, तो लास्ट बस वो होती है जहाँ पे हमको मैरिज या कुछ करना होता है, मतलब लास्ट मतलब और किसी ऑप्शन को नहीं देखना, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। इसके अलावा देखिए जो इंसान है मुझे ये भी लग रहा है कि यहाँ पे कोई एक्शन लेते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसे मुझे ये भी लग रहा है कि आप दोनों में कास्ट अलग-अलग है, आपका बैकग्राउंड अलग है, आप जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं वो फैमिली शायद बिल्कुल अलग है इनके स्टैंडर्ड से, या फिर स्टैंडर्ड नहीं भी बोलूँ तो मतलब कल्चरली अलग है, ठीक है। आपका कल्चर इनका कलर कल्चर जो है बिल्कुल अलग है। सोसाइटी में अलग-अलग मतलब जैसे कहते हैं ना कि अलग-अलग थॉट्स हैं, तो ऐसे में ये आपको जस्टिस देने से डरते हैं कि आपका इनका कोई मेल मिलाप होगा या नहीं, जस्टिस होगा कि नहीं, लेकिन चीज़ें आपसे बैलेंस करना चाहते हैं, ये कोई एक्शन भी लेना चाहते हैं। इनके थॉट्स में मैं एक्शन देख पा रही हूँ और ज़बरदस्त एक्शन, जैसा कि कोई मतलब जैसे कि कह चुका है आपको कि यस आप आपके साथ ही मुझे जाना है, इस तरह से, ठीक है। अब मैरिज हुई है नहीं हुई है, ठीक है। इनकी एनर्जी टू ऑफ कप्स वाली है। टू ऑफ कप्स जानते हैं ना आप, two of cups all around मतलब जैसे ऑल ओवर एक मिरर इमेज को बताता है। जैसे कि कोई बहुत ज़्यादा किसी को पसंद करता है, उसी के साथ जीवन बिताना चाहता है, तो ऐसे मतलब स्ट्रॉन्ग वाइब्स मुझे ये आ रही है कि कोई सर्टेन है आपके लिए, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस से आपको कोई बात कहना चाहता है, इस तरह से मुझे यहाँ पे लग रहा है। और ये जैसे कोई लाइफ सेटलमेंट वाली बात है, इनके थॉट्स में ऐसा चल रहा है। यहाँ पे डीपेस्ट थॉट्स ये ये भी हैं कि कहीं ना कहीं ये जैसे कोई कहते हैं ना कि आपके रिलेशनशिप में जैसे स्पाउस की तरह आपकी तरह जिम्मेदारी लेना चाहते हैं, जैसे कि, और मैं बताना ही चाहती हूँ कि ये मैरिज की बात यहाँ पे आ गई, ठीक है। तो कमिटमेंट या मैरिज कुछ करना चाहते हैं, लेकिन ऑप्शन इनके पास है। मुझे लगता है टू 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 आपको अगर दिखता है तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा टू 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 एक सोलमेट ट्विन फ्लेम का नंबर होता है और कोई न्यू बिगिनिंग होती है इसके कारण, ठीक है? लेकिन सबके लिए रेजोनेट नहीं करेगा, ऐसे नंबर्स मैं हमेशा अपनी वीडियोज़ में बताती हूँ आपको, ठीक है? अगर आप मेरी बहुत गौर से मेरी वीडियोज़ को देखते हैं तो उसमें बताती हूँ कि ये देखिए एंजल्स नंबर अगर आपको दिखते हैं तो इनका कोई ना कोई मतलब तो होता है। अब ये डिस्कस नहीं करेंगे हम, लेकिन यहाँ पे देखिए मुझे ये भी लग रहा है कि जब आपको टू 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 नंबर आता है तो कोई ना कोई न्यू बिगनिंग या कोई बहुत बड़ा चेंज आपके रिलेशनशिप में आने वाला होता है, ठीक है। ये सोलमेट ट्विन फ्लेम का, देखिए सोलमेट ट्विन फ्लेम होते हैं, लेकिन मैं इनकी बात नहीं करती हूँ क्योंकि यहाँ पे इनकी बहुत सारी स्टेजेस होती हैं, अलग अलग सबके बहुत सारी मतलब कर्माज होते हैं, उसके अकॉर्डिंग सबके होते हैं, तो इनको पहचानना बहुत मुश्किल होता है। कई लोग मुझे पर्सनल रीडिंग में भी कहते हैं हम ट्विन फ्लेम है, सोलमेट है, हमको बताइए। तो मैं यहाँ पे बता तो दूंगी, कार्ड्स होते हैं उनके, लेकिन ये कोई फिक्स नहीं है कि आप उस जर्नी में चल रहे हैं, ठीक है। सबकी अलग अलग सिचुएशन होती है। अगर मैं कह भी दूंगी आपको झूठ सच कि आप ट्विन फ्लेम सोलमेट है तो इस पर मतलब कोई जजमेंट नहीं है, होते हैं लेकिन उनको रिकॉग्नाइज़ करना या पहचानना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए मैं इस तरह की रीडिंग नहीं करती हूँ, ठीक है। इवन मैं तो किसी को नहीं लेवल देती हूँ इस बात का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई मेरी बातों से कुछ और समझे, कुछ और मतलब डिसीज़न लेने में उनको फिर थोड़ा सा ऐसा लगता है कि यस हम ट्विन फ्लेम है, सोलमेट है, हमको ये साइन करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। तो इस तरह से एनर्जी से बाहर आइए, थोड़ा सा अपनी प्रैक्टिकल माइंडसेट से सोचिए कि आप किसी को पसंद करते हैं तो ये प्यार ही है और कुछ नहीं है, ठीक है। ट्विन फ्लेम सोलमेट होते हैं लेकिन उनको पहचानना बहुत मुश्किल होता है। यहाँ पे देखिए इनके डीपेस्ट ट्रूएस्ट फीलिंग अगर मैं कहूँ तो यहाँ पे यही है कि आपके साथ जैसे इक्वल गिव एंड टेक करना चाहते हैं। एक मिनट में इसको रखने की कोशिश करती हूँ, wait a minute. All right guys, ठीक है। तो इनकी डीपेस्ट ट्रूएस्ट फीलिंग मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है इन दिनों ये आपके साथ बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं। कोई ना कोई जैसे कोई आ, कहते हैं ना कि रिश्ते में बैलेंस बैलेंस दो तरीके से आता है, या तो दो पार्टीज़ को हम एक साथ इक्वल गिव एंड टेक करें, ठीक है, कोई भी दो पर्सन है या पार्टीज़ उस तरह से इनकी फैमिली भी हो सकती है, दूसरा पार्टनर कोई यही नहीं है कि कोई थर्ड पर्सन है, ऐसा ही नहीं मैं कह रही हूँ, लेकिन इनकी फैमिली में और आप में जैसे कोई पेरेंट्स हैं, जैसे कोई इनकी अच्छी खासी फैमिली है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, तो उनमें और आप में बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। और कहीं ना कहीं जैसे चीज़ें स्लो हैं इनकी तरफ से, लेकिन ये एक्शन ज़रूर लेना चाहते हैं, इनके थॉट्स में इनका एक्शन दिख देख पा रही हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे एक बात और है, यहाँ पे जैसे कि कहते हैं ना कि आपसे कोई रिलेशनशिप में एक जैसे कि कमिटमेंट कमिटमेंट चाहता है, ठीक है। देखिए अब आप फीमेल है फीमेल है उस तरह से देखिएगा, क्योंकि जो मेल होते हैं उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है। फीमेल जो मतलब जैसे एग्री तो होंगी, लेकिन सारा कुछ जो मैं यहाँ जहाँ तक समझती हूँ कि एक मेल पर्सन पे होता है कि वो अपनी रिलेशनशिप में कैसे किससे शादी करना चाहता है, तो डिसीज़न किसी मेल को लेना पड़ रहा है। तो मुझे यहाँ पे यही लग रहा है कि आपको जैसे कि आपके पार्टनर जैसे कोई कमिटमेंट देना चाहते हैं, उसी तरह की मुझे एनर्जी दिख रही है। और यहाँ पे जैसे कोई कहते हैं बिल्कुल टू ऑफ कप्स वाली एनर्जी वापस नज़र आई है मुझे, ठीक है। तो कोई टू ऑफ कप्स की तरह जैसे कोई मेरे टू ऑफ कप्स यानी कि बहुत ही प्यार किसी से फील करता है, उस तरह से एनर्जी ये आपको बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना कि चुपके चुपके देखते हैं या निहारते हैं, कहीं भी आप मिले हो या फ़ोटोज़ देखते हैं, आपकी स्टॉकिंग बहुत भयंकर चल रही है यहाँ पे, ऐसा भी मुझे इन दिनों लग रहा है। और देखिए जैसे कोई आपको हमेशा एक ऑफ़र देगा, मतलब हमेशा से मतलब मेरा ये है कि आपको हमेशा ही कोई कमिटमेंट या कोई ऐसा ऑफ़र देना चाहते हैं जिसमें कि आपकी इनकी रिलेशनशिप में आगे तक बहुत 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 स्टेबिलिटी और जैसे कहते हैं ना कि शादी तक बात जाए, उस तरह की एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। यहाँ पे अट्रैक्शन भी बहुत है, लेकिन अट्रैक्शन के अलावा इनकी जो जेन्युइन दिल में क्या क्या बातें चलती है आपके लिए, क्या है आपके लिए, तो वो यही देख पा रही हूँ कि मैं इक्वल गिव एंड टेक है, आपके लिए बराबरी है, आपके लिए रेस्पेक्ट है और कहीं ना कहीं जैसे कोई कहते हैं ना कि आपका रिलेशनशिप प्रोटेक्टेड है, तो ये खुद भी आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं किसी न किसी एनर्जी से, ठीक है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में इनकी एनर्जी बताई, इनके इर्द गिर्द कोई ऐसा इंसान है जो कि डिसीट की एनर्जी में, डिसीट की एनर्जी क्या होती है मैंने बताया भी आपको, ठीक है। कोई ना कोई पर्सन जो है ऐसा है आपके रिलेशनशिप में जो आपको वॉच करता है और कहीं ना कहीं उसकी जो वॉच करने वाली जो नीयत है वो वेल विशर नहीं है, मतलब ठीक है, किसी भी तरह हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है, आप अपने ढंग से देखिएगा कि कहाँ मैच हो रहा है, तो ये उस एनर्जी से भी आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। इनके दिल में और क्या है आपके लिए, क्या चीज़ें चलती है, क्या है आपके लिए, तो मैं रेस्पेक्ट तो देख पा रही हूँ, लेकिन एक बहुत बहुत जैसे जैसे कहते हैं ना कि किसी कोई जैसे कोई अपनी वेल विश फुलफिलमेंट करना चाहता है, तो कोई विश हो आप इनकी जो इनके दिल में काफ़ी जगह बना चुकी है, ठीक है। तो इनकी दिल की तमन्ना यही है कि आपके साथ कोई विश, देखिए मैं इनके थॉट्स और फीलिंग्स जैसे जैसे कहते हैं ना कि जब ये चीज़ें हम बोलते हैं और मैसेजेस सुनाई देते हैं, तो यहाँ पे ये भी लगता है मुझे कि बहुत लोगों का जैसे बहुत गहरा कनेक्शन है और ये आपके जैसे कि थी सोलमेट और किसी जर्नी में, मतलब ये सोल फैमिली से भी हो सकते हैं, ठीक है। सोल फैमिली में भाई बहन भी होते हैं और रिश्तेदार भी होते हैं, लेकिन यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो डेफिनेटली आपकी सोल फैमिली से बहुत बहुत गहरा रिश्ता मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे ये कैंडल कभी भी जा सकती है, तो इसका मत समझिएगा, ठीक है। हम आगे कंटिन्यू करेंगे। मैंने आपको बताया था कि मैं आपके भविष्य भी देखूंगी, ठीक है। तो इस वजह से आप देखिए, मैं एक चीज़ थोड़ा सा गौर करने को बताती हूँ कि जब इनकी फीलिंग्स और थॉट्स मुझे मतलब आपको बता रही थी, तो एक चीज़ और मुझे एक सॉन्ग जो याद आ रहा था वो आप ज़रूर याद करेंगे। मुझे पूरा सॉन्ग बिल्कुल नहीं है, सिर्फ एक लाइन याद है, फूलों के रंग से दिल के कलम से, इस तरह का कोई सॉन्ग है। आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि कौन सा सॉन्ग है। बस ये दो ही लाइन मुझे यहाँ पे नज़र आई हो, या फिर सोच रही कि आप मेरे नज़रों में आई, फूलों के रंग से, I don't know किसका है गाना, किसका, मैं गाने कम सुनती हूँ, थोड़ा सा टाइम, मुझे शौक़ बहुत है लेकिन टाइम कम मिलता है, लेकिन ये फूलों के रंग से इस तरह का कोई सॉन्ग है जो कि बहुत ही बहुत इनकी वाइब्स दे रहा है कि ये अपने दिल में आपके लिए क्या जगह है। तो इस गाने को सुनिएगा, आपको बहुत बेहतर तरीके से पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसके अलावा मुझे यहाँ पे देखिए, अचानक कोई भी चीज़ हमको दिखाई देती है तो वो हमको बताना ज़रूरी होता है। मुझे ये सॉन्ग की दो दो लाइनें, सिर्फ दो ही लाइनें मुझे यहाँ पे समझ आई है, याद आई, क्योंकि यहाँ पे आपके कनेक्शन में गहराई दिखी, ठीक है। इसके अलावा देखिए मुझे आपका क्या भविष्य होगा, इनके सबसे पहले एक्शन ले लेते हैं। तो एक्शन में मुझे लगता है कि आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आप इनकी विश फुलफिलमेंट है उसकी क्लियरिटी, जैसे कि मैंने कहा कि सन की ऊर्जा स्टार्टिंग में दिखाई दी थी, सन की ऊर्जा जैसे कोई कहते हैं ना कि, और एक देखिए मशरूम की ऊर्जा मुझे यहाँ पे दिखाई थी। आपके आसपास कोई मशरूम का पेड़ है या फिर मशरूम उगे हुए हैं, पेड़ नहीं होता, मशरूम ज़मीन के थोड़ा सा पास ही उगते हैं, मुझे पता है। लेकिन अगर आप मशरूम का यूज़ कर रहे हैं, आपके आस पास पास मशरूम है तो डेफिनेटली आपको ये रीडिंग मैच करेगी। इसके अलावा रेड कलर के पत्ते जिस ट्री में आते हैं वो बहुत सिग्निफिकेंट होंगे आपके लिए, ठीक है। अभी कहाँ से क्या जुड़ता है I don't know, लेकिन आप अपने तरीके से जोड़िएगा, ठीक है। रेड कलर के जिस जिस पेड़ में या पौधे में पत्ते होते हैं वो आपके लिए सिग्निफिकेंट होगा, ठीक है। आपकी रीडिंग उससे मैच कर पाएगी। और देखिए जैसे कोई जहाँ पे जैसे कि कैक्टस की एनर्जी है, कैक्टस बहुत मतलब जैसे कांटोदार होता है, लेकिन उसमें जो एक बहुत डिफरेंट तरह के कैक्टस होते हैं, लेकिन मुझे ऊर्जा ऐसी आ रही है कि वो कैक्टस बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहा है, ठीक है। बारिश में कैक्टस जो होता है बहुत ही सुंदर, मतलब उसमें से आसपास की धरती, कैक्टस कहाँ होता है? राजस्थान में होता है, डेफिनेटली डेजर्ट एरियाज़ में होता है, ठीक है। और वहाँ पे जब बारिश आती है कभी कभार तो वो खुशबू जो है उस और वो बारिश की बूंदें उस कैक्टस को और भी सुंदर बनाती थी, ठीक है। तो यहाँ पे कैक्टस वाली एनर्जी आपके लिए बहुत बेहतर है। हालाँकि आपके रिलेशनशिप में कुछ कांटे हैं, इसका मतलब ये है कि कोई दरारें हैं, कांटे हैं और ये कोई ऑब्स्टिकल्स ज़रूर हैं जो कि कांटे बन के आपको चुभ सकते हैं, लेकिन बारिश की बूंदें मुझे ये इंडिकेशन दे रही है कि कहीं ना कहीं ये कांटे अब निकलने वाले हैं, ठीक है। ये थोड़े से डाउन हो जाएंगे, थोड़े से हल्के हो जाएंगे और इस तरह से मतलब जो कैक्टस जो बना हुआ है वो चीज़ भी थोड़ा सा पोलाइट हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से मैं यहाँ पे कह पाऊँगी। पोलाइट से मतलब थोड़ा सा डाउन होते हैं, इनकी एनर्जी नज़र आ रही है। जो भी कुछ ऑब्स्टिकल्स है वो डाउन होंगे। यहाँ पे भविष्य में क्या दिखाई दे रहा है मुझे, सबसे पहले देखिए कोई विजडम इनको मिलेगी, यानी कि कोई भी नॉलेज गेन करेंगे, एक्सपीरियंस पाएंगे, डेफिनेटली किसी से राय लेते हुए नजर आ रहे हैं आपके रिलेशनशिप में। इनका एक्शन तो मैंने बता ही दिया, आपको कमिटमेंट देने के लिए किसी से राय लेंगे, कोई इनका गुरु है, कोई बहुत अच्छा मित्र है जिससे राय लेते हुए नजर आ रहे हैं। और ये देखिए नियरेस्ट फ्यूचर आपको डिसाइड करना, ये भी मैंने बताया था। तो यहाँ पे मुझे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं कोई चीज़ ऐसी है जो कि भगवान से प्रेयर कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखिए सबके लिए डिफर करेगा, आप जिन भी भगवान को मानते हो उनकी प्रेयर कर रहे हैं। मुझे लगता है कि रात दिन दिन रात ये कोई रिचुअल्स कर रहे हैं आपको पाने के लिए, ऐसा भी मुझे मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, लेकिन ये कोई रिचुअल्स कर रहे हैं आपके लिए। और जैसे कोई कहते हैं ना कि तैयारी चल रही है, किसी किसी टाइम पीरियड के लिए तैयारी पहले से चल रही है, इनके दिमाग में कुछ प्रिपरेशन चल रही है, तो ये आपके भविष्य के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। और डेफिनेटली कहीं ना कहीं कोई नया जॉब, कोई नई तरक्की इनको मिली है, ऐसा भी, या रिसेंट मिलने वाली है, ऐसा मुझे यहाँ पे आते ही दिख रहा है। मतलब कोई भी कोई अच्छी चीज़ इनकी ज़िंदगी में होने वाली है, जो भी आपके पार्टनर है, कोई न्यू जॉब हो सकता है, कोई ड्रीम इनका कम ट्रू हो सकता है। और ये भी है कि आपका कनेक्शन, मुझे वापस बोलूँगी कि एक प्रोटेक्टेड कनेक्शन है, ठीक है। आप चाहें ना चाहें रिलेशनशिप में आपके आगे आने वाले भविष्य में अगर अभी कोई चीज़ें वर्क नहीं करी तो याद रखिएगा मेरी बात को कि आगे आने वाले समय में ये प्रोटेक्टेड या फिर डिवाइनली गाइडेड कोई कनेक्शन मुझे लग रहा है, और भविष्य में आपका जो रिलेशनशिप में आप नहीं भी चाहोगे तो ये आगे बढ़ेगा, ठीक है। आपके पार्टनर की एनर्जी बहुत स्ट्रांगली, बहुत बहुत केयरफुल है आपके लिए और बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड भी है। तो ऐसे में आपको ये कमिटमेंट देने की सोच रहे हैं। और जैसे कहते हैं कि कोई आ, रिचुअल्स तो कर ही रहे हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं किसी को हर्ट नहीं करना चाहते। ये ये जैसे कि मैंने कहा डिसीट की एनर्जी कोई है तो उसको भी मतलब जैसे कंटीली झाड़ियों का मैंने एग्जांपल दिया था, उस तरह से उनको थोड़ा सा डाउन करने की कोशिश करेंगे। आने वाले भविष्य में मुझे आपके साथ सेटलमेंट दिख रहा है, सेटलमेंट जैसा कि शादी जैसा, ठीक है। तो आपसे ये एनर्जीज कितनी मिलती है आप मुझे बताइएगा, ठीक है। मैंने आपको एक सॉन्ग दिया है, उसके बारे में भी आप मुझे बता सकते हैं। आज की रीडिंग में बस इतना ही, ये सॉन्ग मुझे आप ज़रूर बताइएगा। अगेन फूलों के रंग से दिल की कलम से, I don't know आगे क्या है, किसका सॉन्ग है, मुझे बिल्कुल भी लिरिक्स भी नहीं मालूम, लेकिन सिर्फ ये दो लाइनें मुझे पता चली है। अगर कोई सॉन्ग है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आ, इसी के साथ आज की रीडिंग में बस इतना ही। आप कुछ भी सजेशन मेरे चैनल के लिए दे सकते हैं, या फिर कोई भी रीडिंग आपको देनी है वो भी आ, वो भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। मैं मंथली रीडिंग बहुत जल्दी अपलोड करूँगी तो वो भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा टाइम की प्रॉब्लम है, लेकिन डेफिनेटली मैं बहुत जल्द आपके लिए मंथली रीडिंग पोस्ट करूँगी, ठीक है। इसी के साथ आज तक के लिए बस इतना ही। मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, मेरा वेट कीजिएगा। Thank you so much, bye bye.